हेलो किसान साथियों, Green Farm Solution चैनल पे आपका स्वागत है और आज हम चर्चा करेंगे Drip irrigation या टपक सिंचाई में जो हम Fertigation करते हैं, Fertigation कब, कैसे और कितना करें ताकि जो हम खाद दे रहे हैं उसका पौधे के अंदर सही से उसका उपयोग हो, जिसको हम फर्टिलाइज़र यूज इफिशियंसी कहते हैं, यानी खाद की पूरी पूरी जो उपयोगिता है वो हमको मिले, जितना हम खाद दे रहे हैं उतना पौधे को मिले। तो इसी के ऊपर पूरा ये आज का मेरा वीडियो रहेगा। कृपया इस तकनीकी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो हम शुरू करते हैं कि हमको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले बात आती है कि हमको Fertigation कब करना चाहिए, कौन सा समय Fertigation के लिए सही रहता है। तो मैं ये कहूँगा कि जो सुबह का समय है, दे मैंने यहाँ पे स्टोमेटा का फोटो भी लगाया है, जब हमारा स्टोमेटा खुलेगा तो पौधे की पत्ती से पानी उड़ेगा, पौधे की पत्ती से पानी उड़ेगा तो पौधा ज़मीन से पानी लेगा, ज़मीन से पानी लेगा तो खाद भी लेगा। तो सबसे अच्छा समय जब स्टोमेटा पूरे दिन खुला रहता है, हालांकि लेकिन सुबह का मौसम जो है वो Fertigation के लिए सबसे सही है। इसी तरह से हमको Fertigation कितने समय में करना है, कितने समय हमको Fertigation करना है, तो इसके लिए मैं कहूँगा कि लगभग 15 मिनट आप माने कि जब हम Drip irrigation या टपक सिंचाई शुरू करते हैं वो, और 15 मिनट बाद का, यानी अगर हम आधा घंटा निकाल दें तो जो बीच का समय हमारे पास में बचता है उस समय में हम Fertigation कर सकते हैं। मान लो आप 1 घंटा पानी दे रहे हो तो 15-15 30 मिनट निकल गए तो हम 30 मिनट में खाद दे सकते हैं। इसी तरह से मान लो आप 2 घंटे पानी दे रहे हो तो 15-15 मिनट निकल गए, आपके पास में 1.5 घंटा बच गया Fertigation के लिए। लेकिन मेरा ये मानना है कि Fertigation के लिए आप 10 मिनट से लेके 60 मिनट जैसी आप फसल लगा रहे हैं उसके अनुसार हम जो है, अ, समय का चुनाव कर सकते हैं कि हमको कितनी देर Fertigation करना है। अब जो Fertigation में ये मैं कहूँगा कि सबसे इम्पोर्टेंट स्लाइड है, आप इसको ध्यान से समझें। सबसे पहले हमको हमारी फसल क्या हमने लगाई है, उसकी फसल की पोषक तत्वों की आवश्यकता कितनी है वो हमको समझना है। उसी के हिसाब से हमको उसको उर्वरक की मात्रा देनी है। हम पानी कितना दे रहे हैं, पानी आप कम दे रहे हो और खाद ज़्यादा दे रहे हो तो वो भी गलत है। हम पानी बहुत ज़्यादा दे रहे हैं और खाद बहुत कम दे रहे हैं वो भी गलत है, तो ये भी हमको समझना है। इसी के साथ में Fertigation schedule जो आप फॉलो कर रहे हैं उसके साथ में एक वैसा ही हमारा Irrigation schedule भी होना चाहिए नियमित, उतना ही हमको एकदम सडन चेंज जो है पानी में नहीं करना है। इसी तरह से सडन चेंज हमको Fertigation में भी नहीं करना है, नहीं तो हमारी फसल को झटका लगता है। इसी तरह से हमारी फसल की क्या स्टेज है, क्योंकि हर अलग-अलग स्टेज पे, अ, खाद जो फर्टिलाइजर्स है उसकी आवश्यकता अलग-अलग रहती है, अलग-अलग न्यूट्रिएंट की अलग-अलग समय पे अलग-अलग ज़रूरत होती है, तो वो भी हमको देखना है। इसी तरह से जो Fertigation कितनी देर करना है, जैसे अभी पीछे वाले स्लाइड में जो हमने देखा था, तो उसके लिए हमारे पौधों के जड़ों की गहराई कितनी है, जैसा आप यहाँ पे फोटो भी देख रहे हैं, सेलो रूट सिस्टम, हमने कुछ सब्जियां लगाई जिनकी जो रूट है वो ऊपर ही रहती है, तो हमको Fertigation का जो टाइम है वो थोड़ा कम रखना है। डीप रूटेड जहाँ पे फसल होती है, जैसे कपास है या हम कोई फलदार पेड़ लगा रहे हैं, तो वहाँ पे जो हमारा जो Fertigation का टाइम है वो हम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो हमारी ये जो चीज़ें हैं, ये आवश्यक बातें हैं, आवश्यक शर्तें हैं, इनका हमको ज़रूर ध्यान रखना है। इसी तरह से कितना फर्टिलाइज़र दें, हालांकि ये तो आपका Fertigation schedule का पार्ट है, लेकिन फिर भी मैंने देखा है बहुत सारे किसान भाई शुरू से लेकर लास्ट तक लगे रहते हैं, खादे पे खादे देते रहते हैं। तो आपका प्रोडक्शन कितना आ रहा है, ज़्यादा प्रोडक्शन आ रहा है तो ज़्यादा खाद चाहिए, कम प्रोडक्शन आ रहा है कम खाद चाहिए, क्योंकि प्रति टन आपको कितनी पैदा मिलती है उसके हिसाब से पौधे को खाद चाहिए, तो ये भी हमको ध्यान रखना है। इसी तरह से जब हम, क्योंकि जब Fertigation करें तो Drip irrigation के थ्रू कर रहे हैं, तो Drip irrigation का जो प्रेशर है वो भी हमको एक निश्चित प्रेशर, जैसे हम कहते हैं कि खेत के अंदर एक के जी प्रेशर या दस मीटर प्रेशर या वन बार जो प्रेशर है वो होना चाहिए। तो वो जब आपका होगा तभी आपका जो है वो Fertigation भी अच्छा होगा, क्योंकि आपका drip irrigation is pressurise irrigation, pressure से पानी जाना चाहिए। तो उसी के साथ में जब आपका एक समान पानी जाएगा तभी आपका एक समान खाद जाएगा, तो ये भी हमको ध्यान में रखना है। अब बहुत सारे किसान भाई मेरे से ये भी पूछते हैं कि क्या हमको डेली Fertigation करना चाहिए। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी चीज़ है, जो एक खास जिसका हमको ध्यान में रखना है, वो है हमारी मिट्टी का type, soil type, soil structure हमारा कैसा है। हमारी मिट्टी रेतीली है, हमारी मिट्टी चिकनी है, हमारी मिट्टी दोमट है, उस पर निर्भर करता है। कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी, जिसको हम सीईसी कहते हैं, यानी हमारी मिट्टी जो पौधे के जो पोषक तत्व है उसको कितनी देर होल्ड करके रख सकती है, उसमें जो, क्योंकि कैटायन एनायन का जो एक्सचेंज होता है वो हमारी क्षमता मिट्टी की कैसी है, अच्छी है तो आप दो दिन से या तीन दिन से भी Fertigation करेंगे तो भी चलेगा। लेकिन सीईसी कम है, कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी कम है, जैसे बालू रेत में या रेतीली मिट्टी हल्की रेत में, तो वहाँ पे आप जल्दी जल्दी Fertigation कर सकते हैं। इवन एक दिन में भी आप दो बार भी Fertigation कर सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा कि Fertigation के लिए हमारा स्टोमेटा खुला रहना चाहिए, तो दिन का समय जो होता है वो Fertigation के लिए बेस्ट है। लेकिन आपकी मिट्टी पे निर्भर करेगा, आप डेली भी Fertigation कर सकते हो, एक दिन छोड़ के एक दिन भी कर सकते हो, दो दिन छोड़ के तीसरे दिन भी कर सकते हो। दूसरा, हम क्या फसल लगा रहे हैं, हमारी सब्जियां हैं उनका डेली उत्पादन आ रहा है। जैसे मैं खीरे की बात करूंगा पॉली हाउस नेट हाउस में, जहाँ पे आप डेली तुड़ाई करते हैं तो वहाँ पे आप डेली Fertigation भी कर सकते हैं। आप एक दिन छोड़ के एक दिन तुड़ाई कर रहे हैं तो आप एक दिन छोड़ के एक दिन भी Fertigation कर रहे हैं, कर सकते हैं। आपका मौसम कैसा है इस पे भी आपका निर्भर करेगा कि हम Fertigation डेली करें या एक दिन छोड़ के एक दिन करें। गर्मियां हैं जैसे अभी हम डेली पानी देते हैं तो हम डेली भी Fertigation कर सकते हैं।
इसी तरह से मैं कहूँगा ये मोस्ट इम्पोर्टेंट स्लाइड है, क्योंकि बहुत सारे किसान भाई मेरे साथ में जो फ़ोटो शेयर करते हैं ना, इतना फर्टिलाइज़र और इतने कम समय में देते हैं, उससे क्या होता है कि जो आपका पौधे का रूट जोन है उसका ईसी और पीएच बढ़ जाता है। पीएच जनरली कम होता है क्योंकि आजकल जो आ रहे हैं एसिडिक फर्टिलाइजर्स होते हैं, लेकिन ईसी क्योंकि जो आप खाद दे रहे हैं वो भी एक तरह से साल्ट है, क्षार है, नमक है एक तरह से, तो वो आपकी ईसी को बढ़ा देते हैं। तो इसलिए इसी का खास ध्यान रखना है, जैसा इस फोटो में भी दिखाया हुआ है, जैसा इस वीडियो में आपको दिख रहा है कि जब आप Fertigation करें उस समय पे आप एक गिलास के अंदर वो पानी लें Fertigation वाला, और उसका इसी नापना हमको बहुत ज़रूरी है। ये जो हमारा इसी है ये बेस्ट होता है ढाई से तीन के बीच में, या मैं अगर इसको टीडीएस में कहूँ तो लगभग 2000 से लेकर ढाई हज़ार टीडीएस का पानी जब Fertigation करें तब जाना चाहिए। अगर उससे ऊपर का टीडीएस का पानी जाएगा तो वो हमारे जड़ों को या रूट जोन को नुकसान कर सकता है। तो ये मोटी-मोटी बातें हमको ध्यान रखनी है। अगर आपको बहुत ज़्यादा तकनीकी जानकारी चाहिए तो मेरा ऑलरेडी Fertigation में जो किसान भाई पांच गलतियां करते हैं उसका अपने यूट्यूब चैनल पे जाएं, उसके वीडियोस के अंदर आपको ये वीडियो मिलेगा। ये आप वीडियो डिटेल में देखना चाहें कोई किसान भाई तो वो देख सकते हैं। और थैंक यू सो मच. आप ऐसे ही तकनीकी जानकारी के लिए Green Farm Solution चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।